हेलो फ्रेंड्स, आज मैथ सब्जेक्ट चैप्टर नंबर तीन का टॉपिक है कोऑर्डिनेशन ज्योमेट्रिक्स, मतलब कि निर्देशांक ज्यामिति का हम एक क्वेश्चन है, इसको हम सॉल्व करेंगे। उस परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसकी नाभिक तीन और चार तथा नियता x plus y minus two बराबर जीरो है। तो चलिए दोस्तों हम इसको सॉल्व करते हैं। पहले तो इसका हम डायग्राम बना लेते हैं कैसा बनेगा। ठीक है, एक ये लाइन है जिसको ऊर्ध्वाधर लाइन बोलते हैं, आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं, बाई बाई डैश। ठीक है, एक हम वर्ट, एक हम क्षैतिज लाइन खींचेंगे, ये एक्स है, और इसको आप चाहे एक्स डैश मान लें या जेड मान लें, कुछ भी मान सकते हैं। ठीक, इसको यस नाम दे देते हैं, इसको यम दे देते हैं, इसको पी देते हैं। ठीक, इसमें जो मतलब बिंदु दिए हैं एक्स और वाई, पी में हम दे देते हैं एक्स कॉमा वाई, ठीक, और एस, जो एस ये जो मान लिखा हुआ है तीन कॉमा चार, इसको हम यहीं पास लिख देते हैं थ्री कॉमा माइनस फोर। ठीक, चलिए अब ठीक इसको सॉल्व करते हैं। हम यहाँ पास लिखेंगे माना, जो हम इसको मानेंगे, कुछ मतलब कुछ भी मान सकते हैं माने में। माना में जो हमारा यस है तो इस S three comma minus four दिया हुआ है। ठीक है, तो इसमें हम क्या है, नाभिक है तथा जेड एम नियता है तथा तब नियता का समीकरण, जो नियता का इसका जो इसका समीकरण है इस, ये है x plus y minus two बराबर जीरो। ठीक है, तो एस पी को मिलाना तथा P M, P M S P ये है और पी एम ए है, पी एम और जेड एम के लंबवत, पी एम और जेड एम के लंबवत है, तो पी एम और जेड एम के लंबवत खींचा तब तो एस पी बराबर होगा, एस पी मतलब सूत्र लगाएंगे हम परवलय का, परवलय का सूत्र माइनस एक्स वन का whole square plus y minus y one का होल स्क्वायर, ये हमारा परवलय का सूत्र होता है।
यहाँ पर एक्स
ठीक है, जो कोई हमारी बिंदु दिए रहते हैं एक्स वन, इसको हम एक्स वन मान सकते हैं, इसको वाई वन ले लेते हैं। ठीक, तो हम इसमें, इसमें वो लगाएंगे, इसका मान रखेंगे एक्स माइनस एक्स वन का मान है थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बाई, बाई को उतार देंगे क्योंकि मान दिया नहीं है, बाई वन का मान है माइनस, ये माइनस दिया और माइनस फोर भी है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है का होल स्क्वायर। ठीक है, तो अब हम इसके बाद क्या करेंगे कि जो हमारा पी एम है, बिंदु पी को हम एक्स कामा वाई से समीकरण एक, ठीक है, तो इसको हम जो क्या कहते हैं, जो इसको समीकरण दिए तो इसको हम एक मान लेते हैं, वैसे नहीं बट इसको हम एक मान लेते हैं क्योंकि हम जो हमारा का वो पी है, बिंदु है, उसको एक्स कॉमा वाई दिए हैं। ठीक, तो अब आगे हम क्या करेंगे कि बिंदु से समीकरण एक पर डाले गए, बिंदु पी से समीकरण एक पर डाले गए लंब की लंबाई, तो लंब की लंबाई यहाँ पास हम लिख देते हैं और करके पी एम बराबर बिंदु पी एक्स कॉमा वाई से समीकरण एक पर, जो एक हम इसको समीकरण, जो हमारा समीकरण दिया था उसको हम एक माने थे, एक पर डाले गए लंब की लंबाई, लंब की लंबाई। ठीक, तो जो हमारा मतलब समीकरण था उसको हम यहीं पास उतार देते हैं, x plus y minus two बटे जो हमारा कमी समीकरण है तो x जो x में एक एक जो होता है कांस्टेंट होता है और y में भी एक कांस्टेंट होता है। जब कोई मान नहीं लिखा जाता तो x को हम एक मान लेते हैं क्योंकि एक उसमें कांस्टेंट होता है, एक की वैल्यू लिखी नहीं जाती बट उसमें एक का कांस्टेंट होता है। ठीक है, तो इसको हम लिखेंगे अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, क्योंकि एक्स भी है और वाई भी है, तो एक्स को हम एक माने हैं और वाई को भी एक माने हैं क्योंकि यहाँ पास कॉन्टेस्ट होते हैं, कोई भी मतलब मान नहीं होता, बट हम इसको एक मान सकते हैं बराबर। अब ये वाला समीकरण जो हम इसको एक माने थे, ठीक, तो x plus y minus two बटे इसका स्क्वायर एक होता है, इसका स्क्वायर एक होता है, इसको इसको जोड़ेंगे तो अंडर रूट टू आएगा। ठीक, परवलय की परिभाषा के अनुसार एस पी बराबर पी एम, परवलय की परिभाषा के अनुसार एस पी बराबर पी एम, क्योंकि इसके इसके लंबवत है। तो यहाँ पर हम चूंकि परवलय की परिभाषा के अनुसार लिख सकते हैं, बट परिभाषा से आप लोग लिख लीजिएगा, परिभाषा के अनुसार एस पी बराबर पी एम, क्योंकि एस पी और पी एम इन दोनों के बराबर है। ठीक, इसके बाद हम परवलय की परिभाषा के अनुसार हम सूत्र लगाएंगे अंडर रूट जो हम समीकरण यहाँ पास जो हमारा एस पी आया था तो हम ये इसी को यहाँ पास उतार देंगे। इसको हम समीकरण दो भी दे सकते हैं, बट आपको देना हो तो दे लीजिए, कोई दिक्कत, इसको हम समीकरण दो दे देते हैं। तो यहाँ पास लिख जाएगा समीकरण दो के अनुसार। ठीक, तो हम लिखते हैं एक्स कामा थ्री का whole square plus y comma four का होल स्क्वायर बराबर और ये x plus y minus two बटे अंडर रूट टू। ठीक, इसको दो या इसको तीन मान सकते हैं। तो यहाँ पास लिखेगा समीकरण दो और तीन से, यहाँ पास लिख देना, यहाँ पास लिख देते हैं हम समीकरण दो और तीन से। ठीक फ्रेंड्स, जो ये मतलब ये बना यक्स माइनस थ्री का whole square plus y plus four का होल स्क्वायर बराबर ये। ठीक है, तो हम इसका अंडर रूट हटाएँगे जब, तो हमारा क्वेश्चन बनेगा यक्स माइनस थ्री का whole square plus y plus four का होल स्क्वायर बराबर, जब हम इसका इसका हम अंडर रूट हटाते हैं तो इधर हमारा स्क्वायर लग जाता है, तो कोष्टक में x plus y minus two बटे अंडर रूट टू। तो फ्रेंड्स यहाँ पास एक बार एक स्टेप और हम बढ़ा लेते हैं, क्योंकि हमको ये अंडर रूट जो है स्क्वायर से अंडर रूट इसका हटाना है। तो यक्स माइनस थ्री का whole square plus y plus four under root बराबर, इसका हम अंडर स्क्वायर से अंडर रूट कटाएँगे तो यहाँ पास दो बचेगा, और जो क्योंकि नीचे ऊपर तो कुछ नहीं किए हमने, तो x plus y minus two का स्क्वायर बटे टू, क्योंकि ये अंडर रूट से ये टू कट गया, तो हम जब स्क्वायर से अंडर रूट हटाते हैं तो कट जाता है। ठीक है, तो यहाँ पास सूत्र बनता है, यहाँ पास आप सूत्र पढ़े होंगे कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square minus two A B. तो हम यहाँ पास, क्योंकि यहाँ माइनस का सूत्र लगेगा और यहाँ प्लस का सूत्र लगेगा, तो प्लस का आपको सूत्र पता होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B, क्योंकि जो हमारा ये संख्या इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, क्योंकि एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर लगाते हैं। यहाँ पास आपको पता होगा कि एक्स ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देते हैं, क्योंकि ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square minus two A B. यहाँ पास दो सूत्र लगेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो हम यहाँ पास दोनों सूत्र एक साथ ही लिख देते हैं। ठीक है, तो हम पहले माइनस में लगाते हैं, तो माइनस में लगाएँगे तो ए स्क्वायर, तो A square plus B square minus two A B, A का मान क्या था यक्स गुणे यक्स और बी का मान तीन, ठीक, प्लस ए प्लस बी, क्योंकि ए ए और बी, इसको ए माने इसको बी ना बी माने, तो ये वाला सूत्र लगेगा, माइनस वाले में ये लग गया और प्लस वाले में ये सूत्र लगेगा, तो प्लस वाला सूत्र होता है। इसके बाद ये है, यहाँ पास <clears throat> एक्स प्लस वाई कोष्टक में है और माइनस बड़ा कोष्टक के अंदर है, तो हम जो एक्स प्लस वाई है और माइनस वाई माइनस टू है, तो एक्स प्लस वाई को हम क्या मान लेते हैं ए, क्योंकि जो बड़ा कोष्टक स्क्वायर लगा है तो यहाँ पास सूत्र लगता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो हम ए एक्स प्लस जो वाई है इसको ए मान लेते हैं पूरे को, और ये दो है तो इसको हम बी मान लेते हैं। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाता है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर यही वाला सूत्र लगेगा, क्योंकि एक्स प्लस वाई का इस कोष्टक में है, इसको तो हम तोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि स्क्वायर कर नहीं सकते हैं, और माइनस टू है। ठीक, तो x plus y minus two, तो एक्स प्लस वाई को हम जो इतना है ये कोष्टक अंदर इसको ए माने और इसको दो, क्योंकि बड़ा कोष्टक का होल स्क्वायर लगा है। तो यहाँ पास हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर यही वाला सूत्र लगाएंगे, तो यहाँ पास हो जाएगा A square, A square x plus y, ये हमारा ए है, प्लस बी स्क्वायर टू का स्क्वायर माइनस टू ए, जो हम एक्स प्लस वाई को हम ए माने थे, टू ए बी गुणे बी, बी का मान दो है। ठीक, अब आगे चलते हैं। तो यक्स स्क्वायर को यक्स स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ माइनस दो यक्स गुणे तीन, तो तीन दूनी छः, सिक्स एक्स हो गया। ठीक, प्लस बाई का वाई स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर होता है सोलह, प्लस दो गुणे बाई गुणे का चार, चार दूनी आठ, आठ वाई बराबर। अब यहाँ पास भी सूत्र बनता है, एक्स प्लस वाई लिखा है का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगेगा। ए प्लस बी का स्क्वायर ये वाला सूत्र लगेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square plus two A B, क्योंकि x plus A, A plus B के रूप में लिखा हुआ है, ए एक्स ए मान लेते हैं और वाई को हम बी मान लेते हैं। तो यहाँ पास ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाते हैं। चलिए, तो यहाँ पास होगा A square plus B square plus two A B, ठीक, प्लस दो का स्क्वायर होता है चार, माइनस इसका गुणा इसके भी साथ होगा और इसके साथ होगा, टू का गुणा एक्स के साथ होगा और टू के साथ होगा, अलग अलग करेंगे तो दो गुणे एक्स गुणे दो, तो यहाँ पास हो जाएगा माइनस का फोर एक्स, और टू का गुणा बाई के साथ होगा, दो गुणे बाई गुणे दो। अब भारी संख्या हम माइनस की संख्या को हम प्लस के साथ कर रहे हैं तो चिन्ह कहेगा आता है माइनस का आता है। ठीक है, तो दो गुणे बाई गुणे टू, तो दो दूनी चार, फोर बाई। ठीक, अब आगे चलते हैं। तो हम एक काम करते हैं कि जो हमारा यक्स, जो हमारा चर और अचर है, तो हम एक साइड कर लेते हैं और अचर को एक साइड कर लेते हैं। तो हम स्क्वायर वालों को स्क्वायर के साइड और गैर स्क्वायर वाले को गैर स्क्वायर के साइड। तो पहले हम एक लाइन और बढ़ा लेते हैं, X square plus nine minus six x plus y square plus सोलह प्लस आठ वाई बराबर x square plus y square plus two x y, two x y plus four minus four x minus four y. जो हमारे ऊपर वाली संख्या था, अब इसके बटे दो है तो इसको हम क्या करेंगे, इसके बटे जो है तो हम इसका गुणा इसके साथ कर देंगे, इसका गुणा जो इसका मान ये आया है और इसका मान ये आया है, तो जो ये दो है तो दो का गुणा हम इनके साथ कर देंगे, तो इनके यहाँ कोष्टक लगा देते हैं दो। अब दो का गुणा इसमें भी होगा, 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 ठीक है। अब हम दो का गुणा इसमें करते हैं तो इसमें गुणा हो जाएगा तो टू एक्स स्क्वायर प्लस नौ दूनी अठारह माइनस छः दूनी बारह प्लस बाई के स्क्वायर के दो के साथ होगा तो टू बाई स्क्वायर प्लस सोलह गुणा दो के साथ होगा तो बत्तीस प्लस आठ का गुणा दो के साथ होगा तो आठ दूनी सोलह बाई, ठीक। इसको हम ऐसे उतार लेंगे क्योंकि हम दो का इस गुणा इसमें बस करना, इसमें नहीं करना है, क्योंकि जो ये दो था हमने इसका क्रॉस कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगा दिया, क्रॉस मल्टी जो इधर दो बटे में है तो इसके गुणे में चले जाएगा, ठीक। तो इसको हम उतार देते हैं, x square plus y square plus two x y plus four minus four x minus four y, ठीक। अब हम आगे चलते हैं। अब जो स्क्वायर वाले हैं और जो गैर स्क्वायर वाले हैं, तो जो इधर वाले हैं तो हम इनको स्क्वायर स्क्वायर साइड कर लेता हूँ और गैर स्क्वायर वालों को गैर स्क्वायर साइड, ठीक है। तो हम आगे करते हैं तो टू एक्स स्क्वायर, तो टू एक्स स्क्वायर इधर एक्स स्क्वायर, जो ये इधर प्लस में है, इधर प्लस में, जब हम इसको इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक। अब हम टू बाई स्क्वायर, ठीक है, टू एक्स स्क्वायर का तो हो गया, अब टू बाई स्क्वायर ये प्लस है तो इसको हम प्लस ऐसे उतार देंगे, टू बाई स्क्वायर, ठीक। अब इधर साइड ये बाई स्क्वायर है, अब बाई स्क्वायर इधर प्लस में है, इधर लाएंगे तो हम माइनस में हो जाएगा, ठीक। अब क्या बचा, twelve x sixteen y thirty two और एट्टीन बचा, तो हम पहले ट्वेल्व एक्स, तो twelve x minus twelve x उतार लेंगे। अब इधर क्या है, फोर एक्स, इधर फोर एक्स जो है माइनस का, ये ध्यान देखिएगा माइनस का है। अब फोर एक्स माइनस इधर हम लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक, ये फोर एक्स का प्लस। अब सोलह वाई, ये प्लस का सोलह वाई, ठीक। अब इधर माइनस का फोर वाई इधर लाएंगे तो हम क्या हो जाएगा, प्लस का फोर वाई, ठीक, अब क्या बचा? अब जो संख्या बची है उसको लिख लेते हैं। तो इधर संख्या बची है अठारह प्लस का अठारह, ठीक, और प्लस का बत्तीस। अब इधर क्या बची है? प्लस का चार बची है। अब प्लस को चार को हम इधर साइड लाएँगे तो क्या हो जाएगा? माइनस का हो जाएगा। ठीक, अब बराबर ज़ीरो। ठीक, अब इसके आगे करते हैं तो, तो हम इसको इसके साथ घटाएँगे। टू एक्स स्क्वायर को माइनस एक्स स्क्वायर के साथ घटाते हैं तो कितना आएगा? एक्स स्क्वायर, ठीक, प्लस टू वाई स्क्वायर और माइनस का बाई स्क्वायर घटाएँगे। टू वाई स्क्वायर माइनस का बाई स्क्वायर तो क्या आ जाएगा? बाई स्क्वायर, ठीक, और ये क्या है? माइनस, तो यहाँ माइनस उधर रहेगा। Twelve x plus four x है, twelve x plus four x है, तो हम बड़ी संख्या को, जो बड़ी संख्या को छोटी संख्या में घटाते हैं तो घट तो जाएगी लेकिन चिन्ह कहाँ आएगा? घट लेकिन माइनस का चिन्ह आएगा, क्योंकि बड़ी संख्या को छोटी संख्या घटाते हैं तो हमेशा चिन्ह किसका आता है? बड़ी संख्या का। तो बारह एक्स को जब हम फोर एक्स घटाएँगे तो एट एक्स, ठीक, प्लस सोलह वाई, सोलह वाई और चार वाई, सोलह वाई और चार वाई जुड़ जाएँगे क्योंकि दोनों प्लस के हैं, तो बीस वाई हो जाएगा। ठीक, अब क्या बचा? अब इधर साइड एक और संख्या बची थी तो उसको हमने लिखे, सॉरी लिख लेते हैं उसको हम पहले। ये प्लस का टू वाई थी तो हम माइनस का टू एक्स वाई अब बराबर जीरो लगाइएगा, थोड़ा यहाँ पास देख लीजिएगा क्योंकि हम इसको ध्यान नहीं दे पाए थे। तो इसको हम इधर लाएँगे तो जो प्लस की थी टू एक्स वाई तो माइनस हो जाएगी। ठीक, तो अब हम क्या बचा हमारा, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब हमारा क्या बचा, अठारह प्लस बत्तीस माइनस चार, अठारह प्लस बत्तीस माइनस चार, तो इसको इसके साथ जोड़ेंगे, जितना आएगा इसको इसके साथ घटा देंगे तो कितना आता है, प्लस का फोर्टी सिक्स और ये माइनस का टू एक्स वाई से उतार देंगे बराबर जीरो। हमारा आंसर आ गया है, यहाँ पास लिख देंगे। ठीक है, आपको समझ में आ गया, समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। अगली वीडियो पे हम मिलते हैं।